गुड मॉर्निंग बच्चों फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेका आया हूँ मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल Study with दुलार जियां बच्चों आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे लेसन नाइन आज हम लोग इसको पढ़ाई करेंगे यह क्लास वन की इंग्लिस बुक है अब ध्यान दे करसर पे This box is red यह बक्सा लाल है That box is yellow वह बक्सा पिला है इसके पहले भी एक लेसन में मैं पढ़ा चुका हूँ कि दिस का मतलब यह होता है जो बस तु सामने होता है उसके लिए दिस लगाया जाता है और जो बस तु दूर में होता है उसके लिए यह दायट लगाया जाता है दिस मतलब यह होता है और दाइट मतलब वह होता है दिस बस इस ब्लू यह बस निला है ब्लू कलर के बारे में यहाँ पर बतलाया जा रहा है ब्लू का मतलब होता है निला दाइट बस इस ग्रिन वह बस हरा है दिस अम्बरेला इस ब्लेक यह छाता काला है इंबरेला इज वाइट वह चाता सफेद है दिस गन इज ब्राउन यह बंदूख भूरे रंका है डाइट गन इज ब्लैक वह बंदूख काला है यह लेशन नाइन यहाँ पर समात्त हो जाता है और इसके एक्सरसाइज में दिया हुआ है यह नमबर में रीड एंड लर्न दस्पेलिंग इसको पढ़ने और याद करने के लिए बोल रहा है इसको हम लोग पढ़ सकते हैं बुलीसमैन, टीचर, वस्टमैन, हाउस्वाइफ, रेड, एलो, ब्लू, ग्रीन, ब्राउन, वाइट, ब्लेक इसके आगे इसको भर के दिखाता हूँ मैंने भर दिया इसे रेड दा नेम ओप दे कलर्स ओप दा फॉलोविंग यहां कलर का नाम जो है इसका भरने के लिए बोल रहा है तो यहां पे रेड, एलो, ब्लू, ग्रीन, ब्लेक, ब्राउन, यह सब कलर का नाम स्पेलिंग के साथ याद कर लेना है आप लोगो को और इसके आगे यहां पे read and learn इसको पढ़ने के लिए बोल रहा है box यह सिंगुलर नंबर में है यह आप लोगो को आगे कलास में प्राच लेगा यहां पे box का मतलब बक्सा एक बक्सा है और यहां boxes का मतलब बहुत सारे बक्से more than one एक से ज़्यादा bus, buses, umbrella, umbrellas, gun, guns इस तरह chapter 9, lesson 9 पूरी तरह complete हो गया है और इसके आगे पढ़ने के लिए हम लोग दूसरी वीडियो में पढ़ेंगे तब तक के लिए good bye